Hello everyone, my name is Megha Balani and welcome to all of you. और आज हम करने वाले हैं, आज का हमारा टॉपिक है संबंध बोधक अव्यय। इससे पहले हमने क्या क्या किया था पहले वो देख लेते हैं। हमने सबसे पहले संज्ञा, सर्वनाम, उसके बाद क्रिया विशेषण, फिर क्रिया विशेषण किया था। तो क्रिया विशेषण हमारे लिए क्या था, एक अव्यय का ही पार्ट था। यानी अव्यय ऐसे शब्द होते हैं जो किसी भी वाक्य में कभी भी प्रयोग होते हैं तो उनमें कभी भी परिवर्तन नहीं होता है, जिसकी वजह से जैसे मान लो वचन हो गया या फिर कोई कर्ता है वो एक वचन है, स्त्रीलिंग है, पुल्लिंग है, इन सभी की वजह से जब उसके अंदर कोई चेंजेस नहीं होते हैं तो ऐसे सारे शब्द क्या होते हैं, अव्यय होते हैं। और वो भी चार प्रकार के होते हैं। कौन-कौन से? एक हम पढ़ चुके हैं क्रिया विशेषण, आज हम पढ़ेंगे संबंध बोधक अव्यय, इसके बाद आएंगे समुच्चय बोधक अव्यय, देन आएंगे हमारे विस्मयादि बोधक अव्यय। विस्मयादि बोधक अव्यय बहुत ही सिंपल होते हैं, वो मैं आपको बता दूंगी कि किस किस तरह से हम यूज करते हैं, ठीक है। तो संबंध बोधक अव्यय क्या होंगे, जब आप इसको पढ़ोगे तो आपके अंदर एक कंफ्यूजन आएगा, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। वो क्या होगा कि जब आप संबंध बोधक अव्यय पढ़ोगे तो आपको लगेगा ये तो क्रिया विशेषण जैसा ही है, लेकिन दोनों में अंतर क्या है, दोनों शब्द यूज हो रहे होंगे, यानी संबंध बोधक अव्यय में भी कुछ शब्द ऐसे होंगे जो क्रिया विशेषण में भी यूज हो रहे होंगे, तो दोनों में क्या डिफरेंस है, मतलब शब्द वही है लेकिन चेंज कब हो रहा है, कब वो कैसे प्रयोग हो रहा है, कब वो एज अ संबंध बोधक अव्यय है, कब वो एज अ क्रिया विशेषण अव्यय है, तो वो चीज हम बाद में डिस्कस करेंगे। पहले हम संबंध बोधक अव्यय को अच्छे से समझ लेंगे, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। अब ये हिंदी में लिखा हुआ है संबंध बोधक अव्यय, अगर आप इसको इंग्लिश में समझने की कोशिश करोगे तो ये क्या है, ये है प्रेपोजिशन, जो इंग्लिश में हमको बहुत ज़्यादा यूज होते हैं। जब भी हम कोई सेंटेंस लिखते हैं तो प्रेपोजिशन सबसे ज़्यादा रोल प्ले करती है किसी भी सेंटेंस में हमें उसकी रिलेशन बताने के लिए। तो सेम ऐसे ही हिंदी में भी होता है। तो आज हम क्या सीखेंगे, आज हम सीखेंगे संबंध बोधक अव्यय की परिभाषा और उसके साथ-साथ ये कौन-कौन से भेद होते हैं उनको समझेंगे। भेद सिर्फ और सिर्फ किसी भी चीज को डिवाइड करने के लिए होते हैं ताकि आपको सेंटेंस के अकॉर्डिंग उसका मीनिंग समझ में आए। बाकी आपको ओवरऑल क्या समझना है, ओवरऑल आपको यही समझना है कि संबंध बोधक अव्यय होते क्या है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले परिभाषा को देखेंगे, उसके बाद उसके भेद देखेंगे। देन जब हम पूरा कंप्लीट समझ जाएंगे उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि क्रिया विशेषण और संबंध बोधक अव्यय दोनों एक दूसरे से कैसे कैसे अलग है। अगर आपने नहीं देखा है क्रिया विशेषण वाला टॉपिक तो आप पहले उसको देख के फिर आप ये संबंध बोधक देखोगे तो आपको ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा और ज़्यादा आप अच्छे से रिलेट कर पाओगे और देख पाओगे कि किसमें क्या-क्या अंतर है। क्लियर? तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखेंगे संबंध बोधक अव्यय परिभाषा। जैसे कि परिभाषा शब्द में ही छुपी होती है, तो जो अव्यय शब्द वाक्य में किसी संज्ञा या सर्वनाम का संबंध अन्य शब्दों के साथ बताते हैं उन्हें हम संबंध बोधक अव्यय कहते हैं।
किसी वाक्य में संज्ञा या सर्वनाम होगा, कोई हमारा कर्ता होगा या कोई भी हमारी चीज होगी, उसका संबंध वाक्य के बाकी सम, बाकी जितने भी शब्द हैं उनसे बिठाने के लिए, उनसे संबंध बिठाने के लिए हमें कुछ वर्ड्स लगाने होते हैं और उन्हीं शब्दों को हम क्या कहते हैं, उन्हें हम संबंध बोधक अव्यय कहते हैं, यानी कि रिलेशन मेंटेन करते हैं। कैसे? अभी कौन कौन से होते हैं, जैसे दे रखा है अंदर, बाहर, दूर, पास, आगे, पीछे, बिना, ऊपर, नीचे और ऐसे ही ना जाने बहुत सारे होते हैं। अब आप यहाँ पे आई, यहीं से आपको कंफ्यूजन शुरू हो जाएगा कि क्रिया विशेषण में भी हमने ऊपर देखा था, नीचे देखा था, पीछे देखा था, आगे देखा था, दूर, पास, ये सारी चीजें हमने क्रिया विशेषण में भी देखी थी, लेकिन क्या अंतर है वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो पहले पूरा अच्छे से संबंध बोधक अव्यय समझना है, उसके बाद हम देखेंगे कि ऐसा क्या चीज है जिससे वो दोनों अलग-अलग है, मतलब एक ही शब्द है लेकिन वाक्य में हर बार उसका अलग-अलग मीनिंग होगा। ठीक है, तो इस तरह से ये सारे शब्द होते हैं। अब उदाहरण के तौर पर क्या दे रखा है, जैसे दे रखा है पेड़ के ऊपर पक्षी बैठे हैं। यहाँ पे कौन है, यहाँ पे हमारा संज्ञा या सर्वनाम कौन है, पेड़ है। अब इसका संबंध वाक्य के दूसरे के साथ बता रहे हैं कि पेड़ जो है वो, पेड़ पे कौन से पक्षी जो हैं वो बैठे हैं, तो पेड़ के ऊपर बैठे हैं, भाई ऊपर बैठे हैं, नीचे बैठे हैं, आगे बैठे हैं, पीछे बैठे हैं, कहाँ बैठे हैं, तो पक्षी कहाँ बैठे हैं, पक्षी जो है पेड़ के ऊपर बैठे हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट देखो क्या है, सीता घर के भीतर खड़ी है, सीता घर के भीतर खड़ी है, तो यहाँ पर सीता और घर दो के बीच में हम क्या बता रहे हैं, रिलेशन बता रहे हैं कि जो सीता है वो घर के भीतर है, बाहर है, ऊपर है, नीचे है, पीछे है, कहाँ पर है। तो वहाँ पर हम एक भी एक संज्ञा या सर्वनाम का दूसरे शब्दों के साथ, अब वो दूसरा शब्द कोई भी हो सकता है, संज्ञा हो सकता है, सर्वनाम हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, तो उनके साथ संबंध बिठाने के लिए हम क्या लगाते हैं, संबंध बोधक अव्यय लगाते हैं। अब मान लो ये संबंध बोधक अव्यय हम ना लगाएँ तो वाक्य कैसे बनेगा, हम बोले पेड़ पक्षी बैठे हैं, तो समझ में नहीं आएगा ना, हमको नहीं पता है कि पेड़ जो पक्षी हैं वो ऊपर बैठे हैं, वो नीचे बैठे हैं, वो आगे बैठे हैं, पीछे बैठे हैं, कहाँ बैठे हैं, नहीं समझ में आ रहा है। लेकिन हाँ, जब हम ये कुछ संबंध लगा रहे हैं तब हमको समझ में आ रहा है। जैसे कि हम इंग्लिश में बोलते हैं, अब जैसे इंग्लिश में हम क्या बोलते हैं, pen, this pen is on the table, ऐसे बोलते हैं। तो इसका मतलब क्या है कि जो पेन है वो टेबल के ऊपर रखा है। ओके, तो यहाँ पे ऑन जो वर्ड यूज कर रहे हैं हम, वो क्या है, एक प्रेपोजिशन है, जिसमें वो क्या बता रहा है, इस पेन का, इस पेन का रिलेशन बता रहा है किसके साथ, उस टेबल के ऊपर रखा हुआ है उसके साथ। तो ऐसे जैसे इंग्लिश में होता है, मैं बीच-बीच में आपको इंग्लिश का भी कोई कोई एक सेंटेंस बताऊँगी जिससे आप रिलेट कर पाओगे कि हाँ संबंध बोधक अव्यय जो क्या होते हैं, प्रेपोजिशंस होते हैं जो हमको किसी भी चीज के बीच में रिलेशन बताते हैं, यानी हमको पता चलता है कि एग्जैक्टली वो वस्तु कहाँ पर रखी हुई है। ठीक है, नेक्स्ट है मेरे घर के पीछे बगीचा है, मेरे घर के पीछे बगीचा है, तो यहाँ पर मेरा घर, ओके, के पीछे क्या है, बगीचा है। तो यहाँ पर घर और बगीचे के बीच में रिलेशन बता रहे हैं कि जो घर है वो कहाँ है, बगीचे के पीछे है, ठीक है। तो इस तरह से आपने ये समझा कि संबंध क्या होता है, रिलेशन। अब क्या होगा कि भेद में हम क्या समझेंगे, भेद में हम ये समझेंगे कि कब किस तरीके से हमको, जैसे हम प्रेपोजिशन में भी देखते हैं ना कि अलग अलग टाइप के होते हैं, कोई टाइम के बेस पे होता है, कोई हमको प्लेस के बेस पे लगता है, कोई हमको डिस्टेंस के अकॉर्डिंग लगता है, तो हर टाइप के अलग अलग होते हैं। सेम ऐसे ही हिंदी में भी होता है। तो हिंदी में अगर भेद देखें तो कौन कौन से होते हैं, बहुत सारे हैं, देख के डर जाएंगे ना, लेकिन नहीं, बहुत सिंपल सिंपल है, शब्दों से ही हम उनका मतलब निकाल लेंगे तो हमको इजीली समझ में आ जाएगा कि हाँ, जैसे आप वाक्य पढ़ोगे आपको वाक्य पढ़ते ही समझ में आ जाएगा, अच्छा इसमें टाइम की बात हो रही है, हाँ तो ये कालवाचक वाला होगा, अच्छा इसमें डिस्टेंस की बात हो रही है तो ये स्थान के संबंध में हो जाएगा, अगर अच्छा ये डायरेक्शन के लिए बोल रहा है तो अच्छा ये दिशा के लिए होगा। कैसे? तो यहाँ पर मुख्यतः कितने हैं, दस भेद हैं। कौन कौन से? कालवाचक मुख्यतः, मैंने जब भी कभी कहीं किसी जगह पर आपको मुख्यतः मिल जाए को उसका मतलब क्या होता है, उसका मतलब ये होता है कि हंड्रेड परसेंट नहीं है, ये हंड्रेड परसेंट नहीं है। हो सकता है आपको कभी कहीं और पढ़ोगे, कहीं पे दस होंगे, कहीं पे बारह होंगे, लेकिन मुख्यतः मतलब मेन जो होते हैं वो टेन होते हैं, ठीक है। तो हो सकता है अगर आप कहीं, आपके पास अगर बुक हो या कहीं आप और कहीं से देख रहे हो तो आपको वहाँ पे टेन के ट्वेल्व मिल सकते हैं या कभी एट भी मिल सकते हैं, लेकिन मेनली जो होते हैं वो टेन होते हैं। तो हम टेन पढ़ने वाले हैं और इसी में सारे कवर हो जाएंगे। सबसे पहला आता है कालवाचक। काल मीन्स टाइम, तो जब टाइम से रिलेटेड होगा उसको हम टाइम वाचक यानी कालवाचक संबंध बोधक अव्यय कहेंगे। स्थानवाचक, जहां स्थान की बात होगी, जहां पे किसी प्लेस के बारे में बात हो रही होगी, उसको हम स्थानवाचक संबंध बोधक अव्यय कहेंगे। दिशा, जब डायरेक्शन की बात होगी तब हम दिशा बोधक अव्यय कहेंगे। साधन, जब आप किसी के साधन के द्वारा काम करो, भाई मैं जो चीज है इसके द्वारा कर रहा हूं, इसके साथ कर रहा हूं, तब हम यूज करेंगे। विरोध, जब आप किसी चीज से विपरीत, जब बोलते हैं ना विपरीत, उल्टा, ऐसे शब्द यूज करते हैं, तब हम किसके लिए बोलेंगे, विरोध सूचक होगा। समता सूचक, जब आप किसी चीज के इक्वलिटी के बारे में बात करोगे, समानता के बारे में बात करो कि भाई ये जो है इसकी तरह है, इसके जैसा है, ऐसे शब्द बोलते हैं ना हम कि इसके समान है, तो ऐसे सारे शब्द जो होते हैं वो क्या होते हैं हमारे समता सूचक संबंध बोधक अव्यय होते हैं। हेतुवाचक, हेतुवाचक कि जब आप कोई कारण, जो कोई काम कर रहे हो वो किस चीज के लिए कर रहे हो, किसके बाबत कर रहे हो, किस, किस वजह से कर रहे हो, उसको हम हेतुवाचक कहते हैं। सहचर, जब हम किसी के साथ साथ की बात करते हैं, जैसे हम इंग्लिश में विद को यूज करते हैं, तो वो वहां पर क्या होता है, सहचर, यानी कोई भी चीज किसी के साथ साथ हो रही है तो वहां पर सहचर हो जाता है। विषयवाचक, जब आप किसी विषय के बारे में, जैसे हम अबाउट यूज करते हैं, तो वो क्या है, किसी के बारे में बताने के लिए, किसी विषय के संबंध में बताने के लिए, या हम हिंदी में बाबत शब्द यूज करते हैं, वो होता है। नेक्स्ट आता है कारणवाचक, जिसमें हम किसी चीज का रीजन बताते हैं, भाई ये चीज हुई क्योंकि इस वजह से हुई, हम इस तरह से बोलते हैं ना, तो ये कारणवाचक हो गए। अब हमें यहाँ से कंफ्यूजन क्या होगा, एक तो हेतु, एक तो कारण, ये दोनों हमको हेतु मतलब हम बोलते हैं कि कारण के लिए लगता है, और कारण भी कारण के लिए, लेकिन हेतु में क्या होगा, हेतु में आप कोई रीजन बता रहे होंगे कि भाई ये जो है इसीलिए किया गया है। लेकिन कारण में क्या होगा, जो काम हो गया है उसके बारे में बता रहे हो, भाई जो वो हुआ था ना, वो बीमार था, इसके कारण वो स्कूल नहीं आ पाया था, तो ये कारण बता रहे हो। और वहां पर हेतु में क्या बता रहे हो, हेतु में कोई चीज का भाई क्यों किया गया है उसके लिए बता रहे हो। तो यहाँ पर हेतु और कारण आपको जब पढ़ोगे तो अच्छे से आपको और डिटेल में क्लियर हो जाएगा। लेकिन जैसे ही हम शब्द पढ़ते हैं हमको माइंड में क्लिक होता है कि हेतु का मतलब भी यही होता है, मतलब किसी हेतु किसी चीज के लिए कर रहे हैं, और कारण के लिए भी होता है। यहाँ पे हम कोई चीज को रीजन के साथ कर रहे हैं और कारण में हम कोई चीज बता रहे हैं कि भाई ये जो हुआ ये इस वजह से हुआ था, ठीक है। अब वन बाय वन सभी को डिटेल में समझेंगे और विद एग्जाम्पल समझेंगे। सबसे पहले देखते हैं कालवाचक संबंध बोधक अव्यय। कालवाचक क्या है, नाम से देखा जाए तो क्या है, जिन शब्दों से हमें समय का पता चलता है उससे कालवाचक संबंध बोधक अव्यय कहते हैं। समय का पता चलेगा, समय कैसा होगा, पहले, बाद में, आगे, पीछे, उपरांत, मतलब बाद में बोला जाता है, आदि। ऐसे सारे शब्द क्या है, हमें समय के बारे में बता रहे होंगे। जैसे लता से पहले सरला आई, ठीक है, लता से पहले कौन आई, सरला आई। तो यहां पर लता हमारा एक संज्ञा है और सरला के साथ हम उसका रिलेशन बता रहे हैं। तो लता जो है वो सरला से पहले आई, तो ये से पहले आई, ये क्या है, ये हमारा संबंध बता रहा है, ठीक है। नेक्स्ट, ट्रेन समय से पहले आ गई, तो ट्रेन जो है वो समय से पहले आ गई, तो ये से पहले क्या है, ये ट्रेन और टाइम के बीच का क्या बता रहा है, रिलेशन बता रहा है। नेक्स्ट, अब यहाँ पे ये कालवाचक हो गया, यानी कि किसके बारे में बोल रहे हैं, किसी टाइम के बारे में। यहीं पे ही मैं बताऊंगी कि क्रिया विशेषण क्या होता है और संबंध बोधक अव्यय क्या होते हैं। जैसे देखो यहाँ पे क्या दे रखा है, लता से पहले सरला आई, ठीक है। अब मैं इसी वाक्य को फिर से लिख रही हूं, लता पहले आई, और एक वाक्य हमने क्या लिखा, लता से पहले सरला आई, ठीक है। अब इन दोनों को देखो, यहां हमने पहले यूज किया है, यहां भी हमने पहले यूज किया है, लेकिन दोनों में ये शब्द जो है वो अलग-अलग रोल प्ले कर रहे हैं। कैसे, यहां हम कह रहे हैं कि लता पहले आई, लता कब आई, पहले आई। कैसे बोल रहे हैं, लता कब आई, लता पहले आई। जब हमने क्रिया विशेषण पढ़ा था तो हम क्या करते थे, हम क्वेश्चन करते थे कि लता कहाँ आई, तब वो स्थान के संबंध में हो जाएगा। लता कब आई, तो वो हमारा टाइम के संबंध में हो जाता था। तो यहां पर लता पहले आई, यहाँ पर आने की बात हो रही है कि आई कब? पहले आई। तो जब भी आप क्रिया विशेषण के बारे में बात करोगे तो वो आपकी क्रिया की विशेषता बता रहा होगा, तब तो वो क्रिया विशेषण होंगे। यानी ये पहले यहाँ पर किस तरह यूज हो रहा है? एज अ क्रिया विशेषण यूज हो रहा है। लेकिन जब कोई शब्द यानी जो पहले या जितने भी अव्यय हैं, ये अगर किसी दो चीजों के बीच में रिलेशन बता रहे हैं, जैसे यहाँ पे लता जो है वो सरला से पहले आई, तो यानी लता और सरला के बीच की बात हो रही है। यहाँ पे आने की क्रिया के बारे में बात नहीं हो रही कि क्रिया कब कैसे कहाँ हुई, नहीं, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे रिलेशन बता रहे हैं। यहाँ पे हम क्या बता रहे हैं कि लता कब आई, लता पहले आई, लता कहाँ आई, लता वहां आई। तो यहाँ पर हम किसके बारे में बता रहे हैं, किसी भी आने की या किसी भी क्रिया की विशेषता बता रहे हैं कि आई कैसे, पहले आई, आई कहाँ, अंदर आई, आई कहाँ, बाहर आई। तो इस तरह से आपको देखना है कि किसके बारे में बात हो रही है। तो ये हो गया हमारा क्रिया विशेषण और ये हो गया हमारा संबंध बोधक अव्यय। संबंध जिसमें दो चीजों के बीच में संबंध बता रहे हैं। अभी आगे हम और भी सेंटेंसेस देखते जाएंगे और दोनों में डिफरेंस क्रिएट करेंगे कि कौन सा एज अ क्रिया विशेषण है और कौन सा एज अ संबंध बोधक अव्यय है। ठीक है, नाउ नेक्स्ट, नेक्स्ट है स्थानवाचक। स्थान मतलब किसी स्थान के संबंध में, प्लेस के संबंध में। तो जिन अव्यय शब्दों से स्थान का बोध हो वे स्थानवाचक संबंध बोधक अव्यय कहलाते हैं। जैसे आगे पीछे, ऊपर नीचे, दाएं बाएं, ठीक है, अंदर बाहर, ये सभी चीजें क्या होती हैं, दूर परे, यहाँ वहां, ये ऐसे शब्द होते हैं जहां पर हम किसी के स्थान के बारे में बात करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे लता सरला के पीछे खड़ी है, लता सरला के पीछे खड़ी है, तो पीछे खड़ी है ये क्या है, हम लता और सरला के बीच का क्या बता रहे हैं, डिफरेंस बता रहे हैं कि लता जो है वो सरला के पीछे खड़ी है। नेक्स्ट, स्कूल के पास ही मेरा घर है, तो यहाँ पर स्कूल और मेरे घर, इन दोनों के बारे में बात कर रहे हैं कि भाई स्कूल जो है मेरे घर के पास में ही है, तो यहाँ पर हम स्कूल और घर के बारे में रिलेशन बता रहे हैं। अब क्वेश्चन आता है कि क्रिया विशेषण में कैसे यूज हो रहा होगा, क्रिया विशेषण में कैसे यूज हो रहा होगा कि लता पीछे खड़ी है। अगर ऐसा लिखा आता है लता पीछे खड़ी है, तो लता कहाँ खड़ी है, लता पीछे खड़ी है। लता कहाँ खड़ी है, लता ऊपर खड़ी है। लता कहाँ खड़ी है, लता नीचे खड़ी है। तो हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, जो ये खड़ी है वो कहाँ खड़ी है, लता खड़ी है पीछे खड़ी है, लता कहाँ खड़ी है, ऊपर खड़ी है। यहाँ पर हम पीछे कैसे यूज करें, एज अ संबंध बोधक अव्यय। और अगर हम ऐसे बोलते हैं कि लता पीछे खड़ी है, तो यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं, लता जो है वो पीछे खड़ी है, ये एक क्रिया विशेषण है। ठीक है, तो इस तरह से आप खुद से ही क्वेश्चन करके देखो, देखो कि अच्छा इसमें क्रिया की विशेषता बता रहे हैं क्या कि भाई ये करी, ये जो भी काम हो रहा है, खड़ी है, कहाँ खड़ी है, पीछे खड़ी है, नहीं, यहाँ पे ऐसे नहीं बता, यहाँ पे ऐसे बोल रहे हैं कि लता जो है वो सरला के पीछे खड़ी, तो ये के पीछे जो है ये इन दोनों के लिए यूज हुआ है, ना कि इस खड़ी है के लिए। हो सकता है आपके जो ये संबंध बोधक अव्यय है ये दो शब्दों के बीच में भी आ सकते हैं या दो शब्दों के बाद में भी यूज हो सकते हैं। तो ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है कि हाँ जैसे लता और सरला के बीच में ही संबंध बोधक आएगा, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। लता सरला या जो भी दो शब्द हैं उनके बाद भी हम यूज करके इनका रिलेशन बता सकते हैं। ओके, नाउ नेक्स्ट है दिशावाचक। दिशा जिसमें हम डायरेक्शन की बात करेंगे, तो यहाँ पर जैसे कि जिन अव्यय शब्दों से दिशा का बोध होता है यानी डायरेक्शन का बोध होता है उसे हम दिशावाचक संबंध बोधक अव्यय कहते हैं। जैसे और, तरफ, पार, प्रति, आर पार, आसपास, जैसे हम हिंदी में इंग्लिश में बोलते हैं ना अक्रॉस, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्या होती हैं, ये हम किसी भी दिशा के बारे में बात करते हैं। जैसे घर के आसपास ही रहना, घर के आसपास ही रहना, तो यहाँ पर हम क्या बोल रहे हैं, के आसपास, तो घर के आसपास रहना है, तो ये क्या है, के आसपास एक हमारा संबंध बोधक अव्यय है और उसी में भी कौन सा है, दिशा वाला है, जिसमें हम डायरेक्शन की बात करते हैं। नदी के उस पार जंगल है, तो नदी और जंगल के क्या है, उस पार जो है वो जंगल है, ऐसा बोला जा रहा है। तो यहाँ से कौन से हो गए, ये दोनों हो गए हमारे संबंध बोधक अव्यय। अब इसको अगर ऐसा क्रिया विशेषण लेना होगा तो क्या लेंगे, हमको देखना होगा कि हमें दो सम, दो शब्दों के बीच में संबंध नहीं देखना है। अगर वाक्य ऐसे आ जाए, किनारे की ओर खड़ी है, किनारे की ओर खड़ी है, तो यहाँ पर क्या बात कर रहे हैं, यहाँ पे किनारे की ओर खड़ी है, तो कहाँ खड़ी है, किनारे की ओर खड़ी है, तो यहाँ से क्रिया विशेषण हो सकता है। तो जब भी आपको देखना है कि जब मेरी क्रिया की कोई विशेषता बता रहे हैं कि भाई क्रिया जो भी आप काम कर रहे हो ना उसकी विशेषता बताएंगे तो क्रिया विशेषण होगा, अदरवाइज वो क्या होगा, संबंध बोधक अव्यय होगा। नेक्स्ट, अब I think आपको सबको क्लियर हो गया होगा कि क्रिया विशेषण कैसा होगा और हमारा संबंध बोधक अव्यय कैसा होगा। तो अब क्रिया विशेषण को छोड़ते हैं, अब मैं सिर्फ आपको संबंध बोधक ही बताऊंगी ताकि आप समझ सको कि अच्छा मुझे कैसे कैसे बताना है। लास्ट में हम एक बार और अच्छे से डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ मैं कुछ आपको ट्रिक्स भी बताऊंगी जिससे आप पहचान पाओगे कि कौन सा क्रिया विशेषण है और कौन सा संबंध बोधक अव्यय है, ठीक है। नाउ नेक्स्ट, साधनवाचक संबंध बोधक। साधन मतलब जिसमें हम किसी साधन के बारे में बात करेंगे। जिन अव्यय शब्दों से साधन का बोध होता है, मतलब जो काम किया गया है वो किस साधन के द्वारा किया गया, किसके द्वारा किया गया है, उसके लिए होता है, तो साधन बोधक, साधनवाचक बोधक अव्यय कहते हैं। जैसे कि द्वारा, जरिए, हाथ, बल, कर, माध्यम, सहारे। जैसे हम इंग्लिश में क्या यूज करते हैं, बाय यूज करते हैं ना, ठीक है। जब बाय यूज करके बोलते हैं, जब हम पैसिव वॉइस को यूज करते हैं तब हम यूज करते हैं, तो बाय हो गया, विद हो गया, थ्रू हो गया, ठीक है। तो ये सारी चीजें क्या होती हैं, ये सभी के सभी हमारे साधन साधनवाचक होते हैं, जिसमें हम किसी के साधन के द्वारा कोई काम जो है किसके द्वारा किया गया है उसके लिए यूज करते हैं। जैसे आपके आने का समाचार रघुवीर के द्वारा मिला, ठीक है, आपके आने का समाचार किसके द्वारा मिला, रघुवीर। तो यहाँ पर ये एक सब्जेक्ट है हमारा और ये है दूसरा, इन दोनों के बीच का रिलेशन कौन बता रहा है, ये के द्वारा। नेक्स्ट, उसके सहारे ये काम होगा, उसके सहारे ये है काम, तो काम किसके सहारे होगा, उसके सहारे। तो यहां पर क्या बता रहे हैं, किसी चीज का साधन बता रहे हैं कि कौन सा काम किसके द्वारा होगा। ऐसे ही आप अगर और जैसे सोचो कि मैंने उसका लेटर किसके द्वारा पहुंचाया? पोस्ट के द्वारा पहुंचाया। तो यहाँ पर ये जो द्वारा यूज किया गया है ये क्या है? ये हमारा साधन है। तो जब भी आप किसी साधन के द्वारा यूज करते हो वो सारे किसके, मतलब किसी भी जरिए से, मतलब कोई भी जरिया अगर किस जरिए से आप यूज कर रहे हो वो सारे क्या होते हैं? हमारे साधनवाचक होते हैं। क्लियर? नाउ नेक्स्ट क्या है? विरोध। नाम से ही पता चला विरोध। जब हम किसी के ऑपोजिट बात करते हो, मतलब किसी चीज के विपरीत बात करते हो, तब हम विरोधवाचक संबंध बोधक अव्यय को यूज करते हैं। जिन अव्यय शब्दों से विरोध व्यक्त होता है, आप जब कोई शब्द ऐसा यूज करो जिसमें विरोध होगा, आप सोचो आप खुद कि विरोध किस किस में यूज होगा। हम बोलते हैं विपरीत, खिलाफ, है ना, ये खिलाफ भी क्या है, किसी के विरोध में यूज कर रहे हैं। तो ऐसे शब्द जो किसी के विरोध के बारे में बता रहे होंगे वो सारे क्या होते हैं, हमारे विरोधवाचक संबंध बोधक अव्यय होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट जैसे क्या, जैसे क्या दे रखा है, विरुद्ध, विपरीत, खिलाफ, ये ऐसे सारे शब्द होते हैं। और ये आप बिना देखे भी बोल सकते हैं। अच्छा विरोध में क्या होता है, विरोध में तो जिसमें किसी चीज का विरोध करते हैं वो होता है, तो इजीली हम एलिमिनेट कर पाते हैं। तो जैसे उसके विरुद्ध मत बोलो, भाई किसके विरुद्ध मत बोलो, उसके विरुद्ध मत बोलो। तो यहाँ पे उसके मत नहीं बोलना है, तो क्या नहीं बोलना है, उसके विरुद्ध नहीं बोलना है। तो विरुद्ध क्या हो गया, ये हमारा एक संबंध बोधक अव्यय हो गया। मेरे खिलाफ कोई आवाज नहीं उठाएगा, मेरे खिलाफ कोई आवाज नहीं उठाएगा, तो मेरे खिलाफ कोई आवाज नहीं उठाएगा, तो यहाँ पे खिलाफ जो है, अब कई बार होता है ना कि हम जब इंग्लिश ट्रांसलेट करते हैं तो हमें कई चीजें पता नहीं होती है, जैसे हमको खिलाफ का मतलब नहीं पता होता कि खिलाफ क्या क्या यूज करें खिलाफ के लिए। तो उस टाइम पे आपको अगर हिंदी में समझा हुआ होगा ना कि अच्छा खिलाफ तो हमारा एक संबंध बोधक अव्यय होता है, यानी कि एक प्रेपोजिशन है, तब आप उसको आराम से ट्रांसलेट कर पाओगे। ठीक है, तो अगर आपको हिंदी में अच्छे से क्लियर होगा किसी चीज के बारे में तो आप इजीली उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट कर पाओगे। तो हिंदी को हल्के में मत लेना कि हाँ ठीक है हमको हिंदी तो आती है, हिंदी को क्या पढ़ना है, हिंदी तो ग्रामर हिंदी आता है, सब कुछ अच्छे से हो जाता है। बट हिंदी को आप हिंदी के लिए ज़्यादा कम ज़्यादा ना यूज़ करके आप इंग्लिश के लिए यूज़ करोगे, वो आप खुद से देखना। जब आप खुद को अगर जब एनालाइज करना लगोगे ना कि जब आप ट्रांसलेशन करते हो या जब आप कोई राइटिंग स्किल वाला काम करना शुरू करते हो लिखने का, तब आपको वहाँ पे क्लियर होगा कि हाँ हिंदी अगर मेरी अच्छी होगी ना तो मैं उसको इंग्लिश अच्छे से कर पाऊंगा। अगर मेरी हिंदी ही कच्ची पक्की होगी, मैं खिलाफ की जगह पे मैं आ, अलग दूसरे वर्ड यूज़ करता हूँ, उसके बिना ऐसे वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, तो वो तो ऑलरेडी गलत है। बिना एक अलग चीज हो गई। खिलाफ हम किसी चीज के ऑपोजिट बात करें, किसी के विरुद्ध बात करें, तो अगर आप हिंदी में अच्छे से सोच पाओगे तो उसको आप इंग्लिश में अच्छे से ट्रांसलेट कर पाओगे। अगर सोचोगे ही गलत तो लिखोगे तो बिल्कुल ही गलत। तो इसीलिए हिंदी को अच्छे से डिटेल में ध्यान से समझो। अगर ग्रामर अच्छे से समझ लोगे हिंदी की तो इंग्लिश की काफ़ी ग्रामर आपको वैसे ही हो जाएगी, ईजी हो जाएगी। इसलिए मैं जब भी पढ़ाती हूँ तो मैं इंग्लिश के भी वर्ड्स यूज़ करती हूँ ताकि आपको पता रहे कि अच्छा हाँ संबंध, अगर ऐसे हम संबंध बहुत खुद से पढ़ते हैं तो बहुत टफ लगता है कि अरे संबंध क्या, लेकिन इंग्लिश से आप उसको जल्दी रिलेट कर पाते हो। तो मेरे खिलाफ कोई आवाज़ नहीं उठाएगा, तो यहाँ पर खिलाफ क्या है, ये हमारा एक संबंध बोधक अव्यय है, और वो भी कौन सा वाला, विरोध वाला।
नेक्स्ट, नेक्स्ट है समतावाचक। समता मतलब जिसमें हम किसी चीज की समानता बताते हैं कि ये उसी की तरह है, उसी की भांति है, उसके जैसा है, ऐसे बोलते हैं ना, बिल्कुल अपने पापा के जैसा है। तो यहाँ पे बिल्कुल अपने पापा के जैसा, तो अपने पापा के जैसा है। ये यहाँ पे जो जिसके जैसा है, उसके समान है, उसकी तरह है, ये सारे शब्द क्या हैं, ये हम किसी चीज के बारे में क्या बता रहे हैं, समानता बता रहे हैं। भाई ये और ये दोनों एक समान है, मतलब दो चीजों के बीच में समानता वाला रिलेशन बता रहे हैं। जिन शब्दों से किसी समानता का बोध होता है उसे हम समता सूचक कहते हैं। जैसे समान, तरह, भांति, देखा देखी, ऐसा, जैसा, मुताबिक, ये सारे शब्द क्या होते हैं, हमारे समतावाचक होते हैं। जैसे किरण की तरह सीमा भी सुंदर है, तो यहाँ पर किरण की तरह सीमा, ये दो शब्द हैं, इनके बीच में हम क्या बता रहे हैं कि भाई दोनों ही क्या है, सुंदर है। अब यहाँ पे इंग्लिश में अगर आप यूज करोगे तो क्या होता है, हम इंग्लिश में यूज करते हैं ना लाइक, एज, ये सारे शब्द क्या हैं, ये हमारे एज जो है हमारे लिए क्या यूज करता है, एज अ बताते हैं हम कि बिल्कुल किसके जैसा है, इसके जैसा है। राकेश मेरे मुताबिक ही काम करता है, तो राकेश मेरे मुताबिक ही काम करता है, तो यहाँ पर भी क्या है, मुताबिक बिल्कुल मेरी तरह ही काम करता है, मेरे जैसा ही काम करता है। अब आप इसी की जगह, मुताबिक की जगह बाकी सारे चीजें रख के देखो, आपको सेंस वैसा ही दिखेगा। जैसे आप क्या बोलोगे, राकेश मेरी तरह ही काम करता है, राकेश मेरे समान ही काम करता है, राकेश मेरी भांति ही काम करता है, राकेश मेरे देखा देखी ही काम करता है, राकेश मेरे जैसा ही काम करता है, राकेश भी ऐसा ही काम करता है। अगर आप ऐसे ऐसा लगा, अब ज़रूरी नहीं है कि बिल्कुल सेंटेंस में फिट हो, आपको खुद को थोड़ा सा चेंज करके बनाना पड़ेगा ना। राकेश ऐसा ही काम करता है, ठीक है, और ऐसे ही हमने क्या बनाया, राकेश मेरे मुताबिक ही। तो यहाँ पे जितने भी शब्द हैं उनको मैंने यहाँ लगाया तो सेंस चेंज हुआ नहीं हुआ, दोनों सब में हमको क्या बताया जा रहा है कि हाँ मेरी तरह ही करता है, मेरे समान करता है, मेरे जैसा ही करता है, मेरा देखे देखी ही करता है। तो ये सभी क्या बता रहे हैं, किसी की समानता बता रहे हैं। तो आप खुद से ऐसे ही बहुत सारे सेंटेंसेस खुद से उसी टाइम पे बना के देख लो कि और कौन कौन से, जैसे किरण मेरे समान ही सुंदर है, मेरी भांति ही सुंदर है, देखा देखी शायद नहीं हो पाएगा, सेट नहीं हो पाएगा, मेरे जैसे ही सुंदर है, किरण मेरे जैसे, किरण, अ, सीमा के जैसे ही सुंदर है। तो ऐसे आप बना के खुद से देखो कि हाँ सारे सेट हो रहे हैं, सारे में सेंस कैसा आ रहा है कि हाँ मेरे जैसे ही है, मतलब किसी चीज़ के बीच में कंपेयर, ठीक है, कंपेयर। अगर आप समता के लिए बोलो तो किसी चीज़ के बारे में कंपेयर कर रहे हैं और दोनों कैसा कर रहे हैं, पॉजिटिव वे में कंपेयर कर रहे हैं कि हाँ भाई दोनों इसके जैसे ही है, बिल्कुल इक्वल है, इक्वल ज़्यादा बेटर है कंपेयर से। नेक्स्ट, नेक्स्ट है हेतुवाचक, इंपॉर्टेंट, जहां पर आपको कंफ्यूजन हो सकता है। तो क्या होते हैं हेतुवाचक, जिसमें हम हेतु बताते हैं कि भाई जहां पर लिए, हेतु, खातिर, कारण, रहित अथवा सिवा, अतिरिक्त आते हैं, वहां पर क्या होते हैं, हेतुवाचक संबंध बोधक अव्यय होते हैं कि मेरे हेतु किया, मेरे खातिर किया, मेरे कारण किया, या फिर मेरे रहित किया अथवा सिवा मेरे अतिरिक्त किया। यहाँ पर हम कोई भी काम जो है किस हेतु कर रहे हैं, किस चीज के लिए कर रहे हैं, उसके संबंध में होता है। जैसे उसने मेरे खातिर अपना घर छोड़ दिया, उसने मेरे खातिर अपना घर छोड़ दिया। तो उसने क्या छोड़ दिया? घर छोड़ दिया। किसके खातिर? मेरे खातिर। तो यहाँ पे खातिर क्या हो गया? हेतु हो गया। मतलब जो घर छोड़ा वो किस लिए छोड़ा? किस लिए छोड़ा? भाई मेरे खातिर छोड़ दिया उसने। नेक्स्ट है, मेरे अतिरिक्त कमरे में कोई नहीं था। मेरे अतिरिक्त मेरे अतिरिक्त कमरे में कोई नहीं था। तो उसके सिवा कोई नहीं था, उसके बिन, उसके अलावा कोई नहीं था। तो आप देख रहे हो ना कि हम उसके अलावा, उसके सिवाय, तो यहाँ पे हम बता रहे हैं किसी हेतु के लिए, भाई उसके उसके जैसे हेतु में आप अगर उसको सिंपल समझो तो हेतु मतलब जिसकी वजह से, जिस वजह से हुआ है उसके बारे में बात करोगे कि भाई कैसे मेरे कारण, मेरे खातिर, मेरे रहित, मेरे सिवा, मेरे अतिरिक्त, मेरे हेतु, मेरे लिए कोई भी नहीं था। तो ये सारे क्या होते हैं? हेतु। अभी कारण देखोगे तो आपको और क्लियर हो जाएगा। नाउ नेक्स्ट है सहचर। सहचर मतलब दोस्त दोस्त साथ साथ वाले। तो सहचर जिसको हम सखा भी कहते हैं ना पर्यायवाची में, तो सहचर सखा, जहां पर हम संग, समेत, साथ, सहित, पूर्वक, अधीन आदि सारे शब्द जो आते हैं वो हमारे क्या कहलाते हैं? सहचर, साथ साथ वाले संबंध बोधक अव्यय कहलाते हैं। जैसे वह मेरे साथ आई, वह मेरे संग आई, ये सारे क्या हैं? वह मेरे साथ घर आई। तो साथ क्या है इन दोनों, वह और मेरे के साथ क्या आई? वो घर आई। तो घर के बारे में बोल रहे हैं कि वह मेरे साथ घर आई। नेक्स्ट है चादर समेत गद्दा उठा लो। अब जैसे चादर है, गद्दा है, अब अगर आप ऐसे बोलते हो कि चादर के साथ ही गद्दा उठा लो, तो मतलब क्या बोल रहे हो? गद्दा और चादर दोनों को साथ में उठाने की बात कर रहे हो। तो जहां पर हम किसी के साथ साथ की बात कर रहे हैं, जब हम किसी दो चीजों को साथ में लेने की बात कर रहे हैं तो वो होता है हमारा सहचर। ऐसे ही जैसे आप समेत के साथ बात कर सको तो कैसे, मेरे समेत मेरे घर वाले भी वहां गए, तो यहाँ आप और आपके साथ आपके घर वाले दोनों सब साथ साथ मतलब कहाँ गए, कहीं घूमने गए। अधीन, मेरे अधीन, तो यहाँ पर भी अधीन कैसे यूज कर रहे हो, किसी के साथ, मतलब आप किसी के ऊपर डिपेंड होके उनके साथ काम कर रहे हो, तो ये सारे शब्द क्या कहलाते हैं, सहचर कहलाते हैं। तो अधीन क्या है, एक संबंध बोधक अव्यय। कई बार हमको वाक्य में दिखते हैं ना और हमको पता ही नहीं होता है। अब आपको कोई वाक्य दे दे, आपको हिंदी अच्छे से आती है, किसी ने आपसे पूछ लिया कि इस वर्ड में अधीन क्या है, तो आप क्या बोलोगे कि अच्छा ये संज्ञा है, ये सर्वनाम है, ये क्या है, नहीं पता होगा ना। तो इसीलिए अगर आपको ये सारी चीजें समझ में आ रही होंगी, संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण और उसके बाद संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, ये सारी चीजें समझ में आ जाएगी, तो आप आराम से उनको जस्टिफाई कर सकते हो कि इसका मतलब ये होता है, ये इसके लिए यहाँ पे ये रोल प्ले कर रहा है। तो ये बहुत ज़रूरी है। मार्क्स कितने भी अच्छे से आ जाए वो भी अच्छी बात है, लेकिन आपको डिटेल में सारी चीज़ें पता होनी चाहिए कि कौन सा शब्द किसके लिए यूज़ किया जा रहा है, ठीक है। तो इस तरह से चादर समेत गद्दा उठा लो, ये देख लिया हमने। नेक्स्ट आता है विषयवाचक। विषय मतलब जब आप किसी के सब्जेक्ट के ऊपर बात करते हो, किसी के बारे में बात करते हो, ठीक है, किसी के बाबत में बात करते हो, तो वहां पर हम विषय को यूज करते हैं। जिन अव्यय शब्दों से विषय की जानकारी प्राप्त हो, जिस भी विषय के बारे में आप बात कर रहे हो उस विषय की जानकारी प्राप्त करने के बारे में बोलते हो तो विषयवाचक संबंध बोधक अव्यय होते हैं। जैसे कि के बारे में, के बाबत, ये सभी क्या होते हैं, हमारे विषयवाचक होते हैं। गांधी जी के बारे में बहुत कुछ कहा गया है, तो गांधी जी के बारे में, तो यहाँ पर गांधी जी के बारे में बोला जा रहा है। मोहन की बाबत बात करने आया हूँ, कि मोहन के लिए मैं बात करने आया हूँ ना, कि मोहन के बारे में बात करने आया हूँ, तो बाबत शब्द भी क्या है, ये भी एक क्या है, के बारे में। अगर आप यहाँ पे के बारे में यूज करना चाहें तो वो भी यूज कर सकते हैं, क्योंकि दोनों का मीनिंग सेम ही आ रहा है कि मैं मोहन के बारे में बात करने आया हूँ, मैं मोहन के बाबत में बात करने आया हूँ। तो ये बाबत क्या हो गया, थोड़ा अच्छा लेवल का हो गया शब्द, जिसमें आप थोड़ा सही वाली हिंदी दिखती है, अच्छी वाली हिंदी। और यहाँ पर हम ये भी सही है कि गांधी जी के बारे में जो क्या है बहुत कुछ कहा गया है, और हम यहाँ पे अगर बोलते हैं कि मोहन के बारे में बात करने आया हूँ तो वो भी ठीक है। तो जब भी हम किसी के बारे में, किसी सब्जेक्ट के ऊपर बात करते हैं, किसी सब्जेक्ट या किसी भी चीज़ के बारे में, चाहे वो कोई भी हो, कोई भी संज्ञा हो, किसी के भी बारे में जब आप उसके विषय में बात करते हो, उसके बारे में बात करते हो, तो वो हमारा क्या कहलाता है, विषयवाचक संबंध बोधक अव्यय। नाउ नेक्स्ट क्या है, कारणवाचक संबंध बोधक अव्यय। क्या बता रहे हैं, किसी कारण का बोध होता है। जब आपको किसी रीजन का बोध होता है, जो भी काम हुआ है वो क्यों हुआ है। हेतु में क्या था, हम बता रहे थे कि ये काम हुआ, लेकिन यहाँ पे हम उस कारण का रीजन बताते हैं, भाई ऐसा हुआ क्योंकि ऐसा हुआ, इस तरह से बोलते हैं तो वो कारण कहलाता है। जैसे हेतु, अब यहाँ पे हेतु आ गया, वहां पे कारण आया था जब हम हेतु पढ़ रहे थे। वास्ते, निमित्त, खातिर, जब हम किसी के निमित्त कर रहे हैं, किसी के खातिर काम कर रहे हैं, वो सारे कारण आते हैं। जैसे रमेश सुरेश के कारण चला गया, तो किसके कारण चला गया, सुरेश के कारण चला गया। तो यहाँ पर जाने का कारण जो है वो कौन है, सुरेश है। हम बता रहे हैं कि रमेश जो चला गया ना वो किसके कारण चला गया था, सुरेश के कारण चला गया था। तो रमेश और सुरेश के बीच में हम क्या बता रहे हैं, कारण बता रहे हैं कि वो चला क्यों गया, क्योंकि कोई होगा रीजन उसकी वजह से, लेकिन रीजन हम क्या बता रहे हैं कि रमेश जो है वो सुरेश के कारण चला गया, तो सुरेश यहाँ पे कारण है। जबकि हम हेतु में क्या कर रहे थे, हेतु में हम बस बता रहे थे कि भाई कोई चीज हुई है, किसके लिए हुई है, किसके बाबत, किसके लिए हुई है, हम वो बताते हैं। वह मेरी खातिर चुप रहा, तो किसके खातिर चुप रहा, मेरी खातिर चुप रहा। तो यहाँ पर एक खातिर क्या है, ये हमारा कारण बता रहा है कि चुप क्यों रहा था, मेरे कारण चुप रहा था। तो यहाँ कारण की बात कर रहे हैं। तो अब आपको क्लियर हो गया होगा कि संबंध बोधक अव्यय क्या होते हैं, जिसमें हम संबंध बताते हैं। अब यहाँ पे आपको क्रिया विशेषण संबंध के बीच में डिफरेंस याद रखना है, जिससे आप कभी गलती नहीं करोगे। तो मैं वो कुछ चीजें जो हैं आपको बता देती हूँ। क्रिया विशेषण और संबंध। पहली चीज, जब भी हम क्रिया विशेषण यूज करते हैं तो हम क्या बोलते हैं, जैसे हमने बोला लता पहले आई, ठीक है, और हम इधर क्या बोल रहे हैं, लता सरला से पहले आई। अब यहाँ देखो, यहाँ पर जो मैंने शब्द यूज किया पहले और यहाँ पे मैंने क्या यूज किया, से पहले। तो पहला डिफरेंस क्या है? पहला डिफरेंस ये है कि जब भी हम जो शब्द यूज कर रहे हैं, जो अव्यय शब्द यूज कर रहे हैं, जब हमको, जब हम उसको एज अ क्रिया विशेषण यूज कर रहे होंगे तो वहां पे ये से नहीं लगा हुआ होगा या कोई भी विभक्ति नहीं लगी होगी, यानी कि विभक्ति जो परसक जिनको कहते हैं उनका लोप होगा। के हो सकता है, से हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, विभक्ति जो भी कर्ता ने कर्म को ये जितने भी दे रखे हैं, इन विभक्तियों को नहीं लगा हुआ होता है किसमें, क्रिया विशेषण में। तो यहाँ पे विभक्ति रहित होता है और यहाँ क्या होता है, विभक्ति सहित होता है। ठीक है, पहला पॉइंट तो ये हो गया। दूसरा क्या है, दूसरा ये है कि जब भी हम इसके बारे में बात कर रहे हैं तो हम क्या बता रहे हैं, लता पहले आई, मतलब कब आई, पहले आई, कहाँ आई, ऊपर आई, कहाँ गई, नीचे गई। तो हम क्या बता रहे हैं, ये सारी चीजें हम बता रहे हैं किसी भी क्रिया के बारे में, यानी कि क्रिया की विशेषता बता रहा होगा। और आप खुद से क्वेश्चन करके देखोगे क्रिया को लगा के कि भाई कहाँ गई, कब गई, कैसे गई, किधर गई। ठीक है, ये क्वेश्चन करके देखोगे, अगर आपको लगता है कि उससे मेरा जस्टिफाई हो रहा है तब तो वो क्या है, एज अ क्रिया विशेषण है। लेकिन यहाँ पर क्या बता रहे होंगे, यहाँ लता और सरला के बीच में, यानी कि यहाँ पे आई का कोई इतना वो रोल नहीं है कि आई के बारे में बता रहे हैं, भाई जो क्रिया है उसकी विशेषता बता रहे हैं क्या कि भाई लता सरला से पहले आई। तो यहाँ पे हम लता और सरला के बीच में बात कर रहे हैं कि लता जो है वो सरला से पहले आई। यहाँ पे आई के साथ कुछ स्पेशल नहीं बता रहे कि आई कब आई, ऐसा आ रहा है यहाँ पे, कहाँ आई, किधर आई, कैसे आई, नहीं आ रहा ना क्वेश्चन का आंसर। तो पह-, दूसरी चीज क्या है कि आप खुद से क्वेश्चन करके देखोगे किसके साथ, क्रिया के साथ क्वेश्चन करोगे, कैसे, कहाँ, कब, कैसे, इस तरह से क्वेश्चन करके देखो। अगर क्वेश्चन करने से आपको आंसर मिलता है तब तो वो क्या है, हमारी क्रिया विशेषण है। लेकिन अगर नहीं मिलता है तो वो क्या है, संबंध बोधक अव्यय। ठीक है, तो इस तरह से आप जब भी कोई वाक्य देखो उसमें क्रिया के साथ क्वेश्चन करके देखना कि आई, कहाँ आई, जितने भी देखोगे आप, जैसे आपने देखा चुप रहा, कब रहा, कहाँ रहा, कैसे रहा, नहीं आ रहा ना यहाँ पे, तो मेरी खातिर चुप रहा, ऐसा कुछ आ रहा है, क्रिया के बारे में कुछ स्पेशल नहीं बता रहा है। तो क्रिया विशेषण होता ही क्या है, जो क्रिया के बारे में स्पेशल बताए। तो इस तरह से आप खुद से जब भी कोई वाक्य देखो और अगर ऐसे से, पहले, के, बाद में, ये सारी चीजें पीछे, ये सब शब्द अगर देखते हो, वहीं पर ही क्वेश्चन करके देखो कि क्या है ये शब्द, ये जो के पहले, आप अभी जैसे ही ये आप टॉपिक पढ़ते हो उसी टाइम आप ऐसे दस सेंटेंस निकाल के देख लो जिसमें आपको दिखते हो और खुद से ही देखो कि अच्छा इसमें जो यूज़ हो रहा है ये क्या है, के पहले है या ये कौन सा वाला है, ये विभक्ति वाला है, इसको क्वेश्चन करके देखो। अच्छा क्रिया बोल, क्रिया के साथ देखता हूँ कहाँ कब कैसे आ रहा है, नहीं आ रहा है, अच्छा चलो ठीक है, ये क्या है फिर संबंध बोधक अव्यय। ऐसे खुद से अपना टेस्ट लेके देखो और उसके बाद भी अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो कमेंट सेक्शन में लिखो, मैं आपको और अच्छे से डिटेल में नेक्स्ट क्लास में बता दूंगी कि कहाँ अटक रहे हो या कहाँ गलती हो रही है। तो जो भी टॉपिक पढ़ो उसी दिन उसको उसी से रिलेटेड बहुत सारे सेंटेंसेस मिलेंगे आपको, कहीं भी सर्च कर लोगे आपको बहुत सारे सेंटेंस मिल जाएंगे। वहीं पर ही आप उसी टाइम पे अपने आप को डिफरेंस करके देख लो कि ताकि यहाँ से क्लियर रहें। अगर यहाँ से क्लियर रहोगे तो आराम से कहीं भी कंफ्यूजन नहीं आएगा। तो जो भी टॉपिक पढ़ो उसी दिन उसी चीज़ को रिवाइज कर लो ताकि कंफ्यूजन की कोई भी क्या बोलते हैं उसको लिमिट नहीं रहेगी, कोई भी चीज़ रहे नहीं कि हाँ ये नहीं आया या ये समझ में नहीं आया। जहाँ भी हल्का सा पॉइंट पिंच हो लगा दो कमेंट में कि मैम हमको यहाँ पे नहीं समझ में आ रहा कि ये कैसे होता है, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, और नेक्स्ट में हम क्या सीखेंगे, हम सीखेंगे समुच्चय बोधक अव्यय। समुच्चय बोधक अव्यय क्या होते हैं, जिनको हम कंजंक्शन कहते हैं। देन हम सीखेंगे क्या, विस्मयादि बोधक, और उसके बाद हम स्टार्ट करने वाले मेन काम, क्योंकि उसके बाद सारी चीजें ऐसी आएंगी जो दिखती बहुत ईजी हैं लेकिन एक्चुअल में उनका मीनिंग हमको नहीं समझ में आता है। क्यों? क्योंकि जब आप कभी कंपटीशन एग्जाम्स देते हो तो वहाँ पे हमको सामान्य हिंदी तो बहुत बार पूछी जाती है, वहाँ के लिए आप अच्छे से प्रिपेयर हो जाओगे। अभी टेंथ में तो करोगे ही करोगे, आगे के लिए आपको और क्लियर हो जाएगा, आपको सारी चीज़ें क्लियर होने लग जाएंगी कि अच्छा हिंदी में ये टॉपिक्स इतने इंपॉर्टेंट होते हैं। तो वो सारी चीज़ें हम सीखेंगे कि शब्द रचना क्या होती है और वाक्य रचना क्या होती है, किस तरह से एक वाक्य बनता है, हर एक वाक्य में किस किस तरह के टाइप होते हैं, वो सारी चीज़ें सीखेंगे। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट संधि, उसको भी हम डिटेल में अच्छे से सीखेंगे, ठीक है। तो बने रहिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कोई भी आपको कोई भी क्वेरी हो आप कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा, ठीक है। Thank you so much, bye bye and take care.